हलो गाइज वेलकम टू अमेजिंग लर्निंग हब चैनल आप हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक करना न भूलें अगर आप चैनल में पहली बार आएं तो बेल बटन प्रेस करकर सब्सक्राइब करें जिससे आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और अपने फ्रेंड्स को सेयर करना नहीं भूलें वसियत के बारे में हम पहले वीडियो बना चुके हैं वसियत क्यों आवस्यक है वसियत में सारी प्रॉपर्टी जो स्वारजित पैत्रिक संपत्ती गिफ्ट की संपत्ती बैंक में निधी बैंक में जमारासी इन सब की वसियत की जा सकती है वसियत अपने बारिसों के अलावा हम किसी ऐसे व्यक्ति को भी कर सकते हैं जिसे हम चाते हैं उसके नाम भी वसियत कर सकते हैं अब आज हम study कर रहे हैं वसियत को सबसे पहले एक सादे काज़ में यह इस्टाम पर लिखना चाहिए और उसमें दो साक्षियों के हस्ताक्षर होने चाहिए साक्षी अठारे वर्से उपर के और समझदार होने चाहिए ऐसा नहीं है कि हम नाबालिक से को साक्षी के रूप में हस्ताक्षर करवाएं वसियत का पंजी करां वेकल्पिक होता है लेकिन भविश्य में आपके वसियतदारों को दिक्कत नहीं हूँ तो वसियत का रजिस्ट्री करण भी होना चाहिए साक्षी करण के साथ साथ इसका रजिस्ट्री सन रजिस्ट्रार अत्वा उप रजिस्ट्रार के यहां पर वसियत का पंजी करण होता है पंजीकर्ण करवाने से वसियत प्रमारिक हो जाती है कभी कभी बैंकों तथा भिन भिन प्रादी करनों में पंजीकर्ण वसियत की मांग की जाती है आपको तथा आपकी वसियत पर हस्ताक्षर करने वाले व्यक्तियों की वसियत की दो मूल हस्ताक्षरित प्रतियों दो फोटो तथा पैचान के साक्छी की एक साथ रेजिस्टार के कारल में जाना होता है और बहुत कम सुल्क देने पर बहुत कम के स्टाम्प लगते हैं और उसका रेजिस्ट्री करन हो जाता है क्योंकि देखिए अगर हम चाहते हैं हमने जिनको बस्यत की है वो आगे किसी भी प्रकार के टैंसन में नहीं आए उनको किसी प्रकार का कानूनी रूप से संगर्ष नहीं करना पड़े इसके लिए दो प्रमारित साक्षी तथा